अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम ज़बरदस्त सी Fried Chicken Biryani बनाकर तैयार करेंगे। पीसेस को अच्छा ग्रिल फ्राई करके हम उससे biryani प्रिपेयर करेंगे, जो कि टेस्ट में बहुत यमी और मज़ेदार बनकर तैयार होती है। पार्टी स्टाइल chicken biryani बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चावल भिगो कर रख लेंगे। एक किलो basmati rice है ये, जिसको दो से तीन पानी में अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम इसको 20 से 25 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब हम एक किलो चिकन ले लेंगे, जिसको थोड़ा बड़े बड़े साइजेस में हमने पीसेस कट करके रख लिए हैं। अच्छी तरह से कट्स भी लगा लिए हैं। अच्छी तरह से धोकर साइड में रख लेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Chicken biryani बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे, जिसमें एक कप भर के यानी तीन से चार बड़े चम्मच भर के तेल ले लेंगे। और तेल को अच्छी तरह से गर्म करने के बाद अब हम उसमें तीन मीडियम साइज़ के प्याज का यूज़ करेंगे, जिसको मैं अच्छी तरह से बारीक कट कर लेंगे हम biryani प्याज की तरह। अब हम इसको हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, ताकि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। ज़्यादा सा ब्राउन कलर नहीं फ्राई करेंगे, बल्कि गोल्डन फ्राई कर लेंगे हम इसको। देखिए हल्का सा नमक स्प्रेड करके हम इसको अगर फ्राई करेंगे तो अच्छी तरह से ये क्रिस्पी भी होंगे और अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगे दो से तीन मिनट के अंदर अंदर। तो लीजिए तीन मिनट हो चुके हैं फ्राई करते हुए। हाई फ्लेम पर हमारी प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। अब हम उसको एक प्लेट में निकाल कर साइड में रख लेंगे, जिसका यूज़ हम बाद में करेंगे। सारी प्याज निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसको थोड़ा सा फैला लेंगे प्लेट में और उसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो चलिए अब हम सेम ऑयल में चिकन ऐड कर देंगे। चिकन को एक मिनट तक हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से गरम ऑयल में अच्छी तरह से भून लेंगे, ताकि इसका कलर वाइट हो जाए, चेंज हो जाए। एक मिनट तक अच्छी तरह से भुनने के बाद अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। तीन बड़े चम्मच भर के हम इसमें अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। एक किलो Chicken biryani के लिए मैंने डेढ़ चम्मच नमक का यूज़ किया है, सिर्फ ग्रेवी के लिए। चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। तीन बड़े चम्मच भर के हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसमें चंद खड़े मसाले ऐड करेंगे। एक इंच के करीब दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे। थोड़ी सी जावित्री ऐड करेंगे हम इसमें। तीन लौंग ऐड करेंगे। तीन से चार हरी इलायची ऐड करेंगे। एक चम्मच भर के biryani मसाला ऐड करेंगे और एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। अब तमाम स्पाइसेस को चिकन में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से अच्छी तरह से मिला लेंगे। गैस के फ्लेम को हाई ही रखेंगे हम, लो फ्लेम पर फ्राई नहीं करेंगे। अच्छी तरह से मिलाते हुए करीब दो मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है हमने। अब हम इसमें तली हुई प्याज ऐड करेंगे एक चम्मच भर के। हरा धनिया ऐड करेंगे हम इसमें और पुदीना ऐड करेंगे एक एक चम्मच भर के। बड़े चम्मच से डालेंगे हम अच्छी तरह से ये प्याज और मसाले को भी चिकन में अच्छी तरह से मिला लेंगे।
इस तरह से फ्राई करने से हमारे biryani का चिकन अच्छी तरह से क्रिस्पी और अच्छा एकदम स्पाइसी बनकर तैयार होगा, जिसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा biryani में। अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच भर के नींबू ऐड करेंगे। ये एक से डेढ़ नींबू के करीब होगा। हम इसमें 300 से साढ़े तीन सौ ग्राम दही ऐड करेंगे। अच्छी तरह से फेंट लेंगे विस्कर की मदद से फेंट कर ऐड करेंगे। दही ऐड करने से पहले गैस के फ्लेम को लो कर देंगे हम और एक प्याली भर के, एक कप भर के पानी ऐड करेंगे हम। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे हम। एक मिनट बाद दही अच्छी तरह से मिल जाना चाहिए। जब ये पकना स्टार्ट हो जाए, जब गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे हम। हाई करके दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे। लीजिए तीन मिनट हो चुके हैं, एक बार अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम उसको मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि हमारा चिकन सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट अच्छी तरह से पक जाए। तो लीजिए अब हमारे चिकन को पकते हुए करीब सात मिनट हो चुके हैं। हमारा चिकन सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक अच्छी तरह से गल चुका है। अब हम क्या करेंगे कि ये शोरबे को रखेंगे जिसका यूज़ हम biryani में करेंगे और पीसेस को फ्राई कर लेंगे, जिसके लिए हम पैन ले लेंगे और पैन में चार से पाँच चम्मच के करीब ऑयल डालेंगे और तमाम स्पाइसेस को अच्छी तरह से बग़ैर लिक्विड के, बग़ैर शोरबे के पैन में ऐड कर देंगे। देखिए इस तरह से। और गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे हम। हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से चिकन के पीसेस को फ्राई कर लेंगे। चूँकि हम फ्राई कर रहे हैं, इस वजह से हमें और स्पाइसेस की ज़रूरत पड़ेगी। डेढ़ चम्मच के करीब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करेंगे और आधा चम्मच हम इसमें biryani मसाला ऐड करेंगे। कोई भी biryani मसाला यूज़ कर सकते हैं आप। अब हम इसको एक बार अच्छी तरह से पलटा लेंगे दो मिनट बाद, ताकि हमारे स्पाइसेस अच्छी तरह से चिकन में मिल जाएं। अच्छी तरह से सारे पीसेस को पलटने के बाद चिकन के इस साइड पर भी हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। जब भी हम चिकन को फ्राई करते हैं तो इस तरह से हल्की सी लाल मिर्च स्प्रिंकल करें, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत इन्हेंस होगा। अब हम इसमें तली हुई प्याज ऐड कर देंगे और हरा धनिया भी ऐड करेंगे, चंद पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे और थोड़ी सी कोथिमीर ऐड कर देंगे। इन स्पाइसेस को भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। हाई फ्लेम पर हमें सात मिनट के लिए चिकन को अच्छा क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। जब हमें चिकन को फ्राई करते हुए करीब चार मिनट हो चुके हैं, हल्का सा ये ग्रिल होना स्टार्ट हो चुका है। चिकन पर ग्रिल मार्क्स आना स्टार्ट हो चुके हैं। देखिए हमारा चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। एक मिनट के लिए और फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम पर, ताकि ये दूसरे साइड भी अच्छी तरह से क्रिस्पी सा फ्राई हो जाए।
तो लीजिए एक मिनट बाद अब हमारा चिकन रेडी हो चुका है। अब हम पैन को साइड में ले लेंगे, biryani के चावल प्रिपेयर कर लेंगे, जिसके लिए एक पॉट ले लेंगे और इसमें डेढ़ से दो लीटर के करीब पानी डाल लेंगे एक किलो चावल के लिए और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। मैंने दो चम्मच नमक का यूज़ किया है। अब हम इसमें चंद खड़े मसाले ऐड करेंगे, जो कि इस तरह से है। दो से तीन तेज पत्ता ले लेंगे, एक biryani फ्लावर ले लेंगे, एक चम्मच शाजीरा ले लेंगे, आधी चम्मच हम साबित काली मिर्च ले लेंगे, तीन से चार इंच दालचीनी ले लेंगे, चार से पाँच लौंग ले लेंगे और चार हरी इलायची ले लेंगे। अब तमाम स्पाइसेस को डाल देंगे। एक बार अच्छी तरह से मिला लेंगे पानी में ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा हरा मसाला ऐड करेंगे, जिसमें कि हम एक मुट्ठी भर के पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे और एक मुट्ठी भर के हम इसमें कोथिमीर ऐड करेंगे, तीन से चार हरी मिर्च ऐड करेंगे, जिसको हमने वन बाई टू कट कर लिया है और गैस के फ्लेम को हाई करके इसको कवर करके रख देंगे। लीजिए चार से पाँच मिनट बाद अच्छी तरह से हमारा पानी बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें सोक किए हुए चावल ऐड कर देंगे, पानी निकाल कर चावल डाल देंगे हम और गैस के फ्लेम को हाई ही रखेंगे हम और हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, जब तक कि हमारे चावल 80 टू 70 परसेंट तक अच्छी तरह से पक जाएं। तो लीजिए पकते हुए चार मिनट हो चुके हैं, एक बार फिर से मिला लेंगे। तो लीजिए अब हमारे चावल को पकते हुए करीब छः मिनट हो चुके हैं। अब हमारे चावल करीब 80 परसेंट तक पक चुके हैं। पानी हम ड्रेन कर लेंगे, सारा पानी निकाल लेंगे। तो लीजिए हमने चावल को निथार लिया है। अब हमारा पानी निकल चुका है, चावल रेडी है। हमारे खुले खुले चावल है, इसको हम दम नहीं देंगे बल्कि biryani के लेयर्स लगाएंगे। तो चलिए अब हम उसको साइड ले साइड में रख लेंगे। अब हम गैस पर एक biryani पॉट ले लेंगे, जिसमें कि हम सारी biryani अच्छी तरह से लेयर्स लगा लेंगे। सबसे पहले हम नीचे चावल का लेयर लगा लेंगे हल्का सा, दो से तीन चम्मच खाने के बड़े चम्मच भर के हम चावल नीचे डाल देंगे। अब हम इसमें जो चिकन प्रिपेयर किया था वो शोरबा डाल देंगे, चार से पाँच चम्मच के करीब इसमें लिक्विड डाल देंगे हम शोरबे का। देखिए इस तरह से। अब हम इसमें बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे एक मुट्ठी के करीब। हरा धनिया ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ एक मुट्ठी के करीब। चंद मिंट लीव्स ऐड कर देंगे, पुदीने के पत्ते ऐड कर देंगे। अब हम इसमें फिर से चावल लगाएंगे चार से पाँच बड़े चम्मच के करीब। देखिए इस तरह से अच्छी तरह से चावल को स्प्रेड कर लेंगे, फैला लेंगे। अब हम फिर से इसके ऊपर तली हुई प्याज ऐड करेंगे और शोरबा ऐड करेंगे।
इस लेयर में हम शोरबा ज़्यादा डालेंगे ताकि चावल तक अच्छी तरह से नीचे तक पहुंच जाए। बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, चंद पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे, फिर से हम चावल डाल देंगे। जितना बचा हुआ है सारा चावल हम यहाँ पर डाल देंगे। अच्छी तरह से चावल को फैला लेंगे, इवनली चावल को अच्छी तरह से हम सेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से सारा चावल डालने के बाद अब हम इसमें फ्राइड किया हुआ चिकन ऐड कर देंगे। चिकन को अच्छी तरह से हम जमा लेंगे चावल के ऊपर से। देखिए इस तरह से तो अच्छी तरह से सेट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, चावल में सारा शोरबा ऐड कर देंगे जितना भी हमारे पास बचा हुआ है। एक दो कप के करीब हमने शोरबा बचा कर रखा था, हाफ हाफ कप हमने बीच में चावल में ऐड कर दिया है। एक कप भर के हम यहाँ पर ऐड कर देंगे सारा ऊपर से। देखिए इस तरह से डालते जाएंगे हम चम्मच से। सारा शोरबा ऐड करने के बाद बची हुई सारी प्याज ऐड कर देंगे हम। प्याज के ऐड करने के बाद अब हम इसमें एक एक मुट्ठी के करीब हरा धनिया ऐड करेंगे, पुदीने के पत्ते भी डाल देंगे सारे बचे हुए। अब हम इसमें कलर्स डालेंगे ऊपर से। दो चम्मच पानी में हमने रेड फूड कलर ऐड कर दिया है, biryani रेड फूड कलर है ये। अब हम इसमें ऑरेंज फूड कलर भी ऐड करेंगे। एक मुट्ठी के करीब चावल रख लिया था हमने, उसमें ऑरेंज फूड कलर ऐड करके डाल देंगे ऊपर से। तो लीजिए हमने biryani के लेयर्स लगा लिए हैं, अच्छी तरह से biryani को ऊपर से सजा लिया है। अब हम इसको कवर करके 20 से 25 मिनट के लिए दम होने के लिए रख देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। स्टार्टिंग के फर्स्ट फाइव मिनट मीडियम या हाई फ्लेम पर रखेंगे, उसके बाद हम इसको लो फ्लेम पर 12 से 15 मिनट के लिए दम लगा लेंगे। तो लीजिए अब हमारे चावल को रखे हुए करीब 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। बीच में एक बार चेक कर लिया था, चावल और थोड़ा सा दम होना बाकी था। अब करीब हमारे 18 मिनट हो चुके हैं, कम्प्लीटली हमारे चावल रेडी हो चुके हैं। दम biryani की तरह ये 25 से 30 मिनट नहीं लगेंगे इसमें, बल्कि 18 से 20 मिनट, 15 से 20 मिनट लगेंगे। बीच में बीच में एक बार चेक कर लेंगे 12 से 15 मिनट बाद। लीजिए अब हमारी ज़बरदस्त सी मज़ेदार सी Fried Chicken Biryani बनकर रेडी हो चुकी है। इस तरह से फ्राई करके Chicken biryani प्रिपेयर करने से चिकन के गलने का भी डर नहीं रहेगा और पीसेस हमारे टेस्ट में बहुत यम्मी रहेंगे, टेस्टी रहेंगे। अगर आपके पास मेहमान आने वाले हों या फिर दावत हो या फिर ईद का ईद हो या त्यौहार हो तो आप इस तरह से Chicken biryani बनाकर तैयार करेंगे तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आई होप कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियोस को LIKE करें, SHARE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलें। मिलते हैं अगली ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।